मेरा नाम है सतिंदर परताप और आज के इस फीडियो में हम देखेंगे क्लास 12 का इंपोर्टेंट टॉपिक जियोग्रोफी से चैप्टर नमबर 8 और हमारे पास समय बहुत कम है तो जितनी जल्दी में जो हो सकता है हमसे वो करेंगे आये सुरू करते हैं और इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं निर्मान उद्योग चैप्टर 8 विबिन आदारों पर वी निर्मान उद्योगों का वर्गी करन किया गया है ये जो वी निर्मान उद्योग होते हैं जहां पर वस्तों में बनते हैं विबिन परकार की उनको दे पिजी, मिश्रित और सहकारी फिर उसके बाद है उत्पात के उपयोग के आधार पे आधार बोत उपयोग बोक्ताउद्योग पूंजी इस तरीके से फिर कच्चे माल किस रोत के आधार पे ठीक है और फिर निर्मित वस्तों पे इन सब चीजों को हमने यहां से देख लिया है अब आते हम सिदा आगे Most important question Paper में ऐसे question काफी आते है Question यह है कि उद्द्योगों को प्रभावित करने वाले कारक यानि जो उद्द्योग हैं उसको प्रभावित करने वाले कारक हमें बताने हैं मान लो कि आप किसी चीज का उद्द्योग लगाने चारे हैं आप कोई factory खोलना चाहते हो तोाप इस factory माले को तो उसके बारे में उद्द्योग लगाने से पहले об देखो सबसे पहले आप यह सोचोगे की कच्चा माल वहां परूप वुभ्द है या नहीं यानि कि हमें मान लोग कि हम खिलोनों की फैक्टरी ऐसा उद्ध्योग लगाना चाते हैं जिसमें हम खिलोनों का निर्मान करें बहुत बड़े लेवल पे तो हमें खिलोने बनाने के लिए जो कच्चा माल चाहिए होगा प्लास्टिक वगएरा या और कोई चीज क्या वो चीज वहाँ पे उपलब्ध है अच्छे से आसपास या नहीं इस चीज को देखके हम उद्ध्योग लगाएंगे सोरी तो यहां से मान लोग अच्छा माल आ रहा है तो कैसे आएगा भई गाडियों में आएगा तो उसके लिए क्या चाहिए हमें परिवेन फिर हमारे यहां से जो चीज बनके जाएगा जाएगी बाजार की तरफ वो भी कुछ न कुछ उसके लिए भी परिवेन व्यवस्ता तो परिवेन की और कम्मिनिकेशन की संचार के साधन अच्छे होने चीए फिर अगला है कि सस्ता और कुछल स्रम क्योंकि हर कोई चाहता है कि सस्ते और कुछल स्रम में काम हो जाए तो ये भी चाहिए फिर ओद्योगिक नीती कि सरकार की नीतिया क्या है सरकार की नीतिया और भी बहुत सारे reason हो सकते हैं तो हम इन चीजों का ध्यान लखेंगे अब यही question में कैसे आता है आपको वो भी दिखा देंगे अब आते हम थोड़ी सी summary बढ़ लेते हैं थोड़ी सी यह है कि प्रात्मिक किरिया कलापों से प्राप्त उत्पाद को पुने निर्मान कर माना उत्योंगी बनाने की किरिया को दुद्तिय किरिया कलाप कहा जाता है मुझत है निर्मान उत्योंग में आता है यह तो सब हम जानते हैं कि प्रात्मिक किरिया कलापों से जो चीज़े मिलती हैं जो भी मतलब में देखें आदुनिक समय से तो निर्वान उद्द्योग अर्थव्यस्ता के एक महत्पूनिस से बन चुका है देश की प्रगति का आकलन निर्वान उद्द्योगों की दसा से किया जाता है डेखाजाता है कि कौन से देस में निर्वान, उध्योक वगारा किस हालत में है उसी हिसाब से क्या होता है दोस्तों, उस देस की प्रग्धिका आगलन किया जाता है कि वो कितना तरखी करेगा अब आते हम थोड़ा सा आगे और देखते हम हम आते हैं सिद्धा दोस्तों कोशन आंसर भी काफी आगे पहुंच गया है चैप्टर ही दूसरा आ गया ये था हाट वाज चैप्टर अब सुरू करते हैं कोशन समरी क्या करना दोस्तों आप पढ़ ले न क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम है हमें ज्यादा ज्यादा क्या करना है कोशन आंसर गरने तो आप अपनी स्क्रीन पर देखो कोशन वन है हम प्लास्टिक उद्ध्योग किसे कहते हैं पैट्रोकेमिकल पैट्रोकेमिकल तो भूगर्ब यानि जमीन से निकले खनिस तेल के परिसोधन के परिसोरूप यानि जो जमीन से खनिस तेल मिलता है उसको परिसोधन करने के बाद उसमें बदलाव करने के फलस्वरूप कई परकार माल के रूप में प्रयोग करके कई परगार की वस्तोय बनाते हैं इन्हें पैट्रो केमिकल कहते हैं प्लास्टिक उद्ध्योग, सिंथेटिक, वस्तर उद्ध्योग उर्वरक आधी ये सब इसी के उधारन है आपको पता है कि भूमी से पैट्रोल वगरा जो भी निकलता है खनी स्तेल वगरा, उनसे फिर क्या है दूसरी चीजों का उस्ते यूज वगरा होता है या उन्हें बनाते है तो वो कहेंगे पैट्रो केमिकल सेकिंड जो है खाले इंपोर्टन कोशन बताऊंगा आपको वो देखना सेकिंड है ज्यान आदारीत उद्योग से क्या है अत्ती उच्छी सिक्षा यानि बहुत अच्छी सिक्षा प्राप्त व्यक्ती, व्यग्यानिक इंजीनियर आदी, उत्पाधन कारे में विशिष्ट ग्यान का उपयोग करते हैं तो इसे ग्यान पर आदारीत उद्योग क्याते हैं अब आते हैं अपने कोशन नमबर थर्ड पे आप देखो ये कोशन आया हुआ हमारे पेपर में पहले से कोशन है हमारा important कोशन है कि टाटा लोहा और इस पाथ कंपनी को जल प्रदान करने वाली दोनों नदियों का नाम बताओ कि कौन सी नदिय है जो इस कंपनी को जल प्रदान करती है तो स्वंड रेखा खार कोई इन नदियों से बोर्ड परीक्षा में आया हुआ है 2013 में विजय नगर इसपाथ से यंत्र कहां पे है करना टक पांचवा वैश्व करन से क्या आताथ परे है देश के अर्थ विवस्ता को विष्व के अर्थ विवस्ता के साथ जोड़ रहा वैश्व करन कहलाता है इसमें वस्तुंसे सेवाई श्रम, पुझी, संसाधन एक राष्ट है दूसरे राष्ट में पहुंच जाती है अगर आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हो तो नाइन्थ चैप्टर में आपने वैश्यो करन के बारे में पढ़ा होगा अभी देखो जैसे मान लो मेरे पास फोन है एल जी कंपनी का फोन है मेरे पास कहां की कंपनी है कोरिया अब भई वहां की कंपनी है लेकिन मैंने खरीदा कहां पर इंडिया ऐसे हमारे देश की जो कंपनी होंगी उनका बना हुआ एटम भी दूसरे देशों में मिलता होगा यानि कि विभिन तरेक विभिन देशों से बनी तो किसी निर्दारी चेत्र में उद्योगों का संकेंदरन होना, श्रमिकों का अधिक होना, कोई ऐसा चेत्र है जहाँ पर उद्योग बहुत सारे हैं, वहाँ पर श्रमिक जो मजदूर हैं वो भी बहुत सारे हैं, उद्योगिक कारे में उर्जा की खपत अधिक होती है, और उ और ऐसे टाइम पर मदद करी थी जब दुनिया में कोई भी हमें मदद देने के लिए तैयार नहीं था तब रसिया ने हमारी मदद करके बिलाई इसपाथ सेंद्र और बोकावरो इसपाथ सेंद्र की स्थापना में मदद करी थी भारत की याद रखना ये पॉल्टिकल सेंस आ पीचे क्या रीजन है कारण क्या है देखो भारत में कपास उत्पादन के लिए उप्यूग जलवायू एवं अन्य परिस्तितिया आपको पता है कि दक्षिन भारत की तरफ मुंबई वगएरा में महाराष्ट वगएरा में और उदर की साइट की होता है कपास वगएरा की ज चला-AR-AR-A-U-D-Yock जिसके कारण कोशल हस्तानतरित होता है एक ये भी है कि परंपरा से चला रहा है इससे कोशल हस्तानतरित होता है यानि कोशल का बच्चा था उसने भी अपने साथ उसी काम में डाल लिया यानि उसकी जो skill थी वो उसमें आ गई वो भी सीख गया उसकाम को उसके बाद क्या हुआ परंपरा से चलता रहा है उसने अपने बच्चे को डाल दिया और फिर इस तरीके से क्या है कि मतलब ऐसे भी कई लोग है जो कई पीडियों से इसी काम में लगे हुएं तो एक चीज ये भी हो जाएगी कि परंपरा से चला रहा हुद द्योग है जिसके कारण जो skill है वो हस्तांतरित होती रह रही है मतलब एक से दूसरे पर दूसरे से तीसरे में अगला है कि उश्न आदर जलवायों के कारण सूती वस्तर की अधिक मांग हमारे हाँ पर सूती वस्तर की जो मांग है वो भी जादा है तो एक रीजन ये भी बन सकता है कोशन नमबर नाइंट देखो ठीक है तो इससे थोड़ा सा मैं रभ गर देता हूँ आप कोशन नमबर आप जब तक ध्यान से बढ़ लो नाइंट की गुड़ गाओं दिल्ली मेरट और द्योगी परदेश की परदेश में किस तरह के उद्योगों किस तरह के उद्योगों किस तरह के उद्योगों का विकास हुए गुड़ गाओं दिल्ली मेरट और द्योगी परदेश में किस तरह के उद्योगों का विकास हुए तो यह छेत्र खनी छेत्रो एवं उर्जा संसादन छेत्र से दूर है खनिक छेत्रों और उर्जा संसादन छेत्रों से तो दूर है यहां क्या हलके एवं बाजार आधार उद्द्यों के विक्सित हुएं जैसे कि विजली का सामान हो गया वस्तर कपड़े हो गया होजरी समंदी मशीन चमडा सौफ्टवेर क्योंकि यहां पर खनिक संसादन नहीं तो ज़्यादा नहीं पर ऐसे जो हलके यूज़ वाले चीज़े हैं यह इनके बाजार हैं यहां पर दिल्ली मेरट और यहां पर पैट्रो रसायन सेक्टर के अंदर काम करने वाली दो संस्ताओं के नाम बताने हैं भारतिय पैट्रो रसायनिक कॉर्पोरेशन लिमिटेड आई पीसी एल पैट्रो फिल्स कॉपरेटिव लिमिटेड यही सेक्ट तो आपको दोस्तों यह तो नाम याद करने पड़ेंगे इसमें कोई वह नहीं है ट्रिक वगेरा कि आपको बता दो और याद हो जाएं यह कोशन बहुत अच्छा है इंपोर्टेंट है ऐसे कोशन आते हैं पेपर में नई और द्योगिक नीती की घोशना कब की गई इस नीती के चार उद्देश क्या है यह हुई थी 1991 में तो उस टाइम पे हुई थी क्या हुई थी यह नई और द्योगिक नीती की घोशना और इस नीती में क्या हुआ था कि इसके उद्देश के पूचे हैं तो हमको उद्देश के बताने अब तक प्राप्त किये गए लाब को बढ़ाना जो भी लाब हमें मिला है उसको बढ़ाना था हमें पुरानी उद्द्योगिक नीती थी उनकी कमियों को दूर करना था तीसरा उत्पातक था और लाबकारी रोजगार में स्वाप उसित विर्दी को बढ़ाना था और अंतराष्टे परतियोगिता को प्राप्त करना था क्या होता था दोस्तो उस टाइम पे हमारे देश में जो विवस्ता ही थी वो काफी फुरानी थी फिर ये नई उद्योगिक नीती लाई गई और विबिन देशों से हमारा व्यापार बढ़ा बहुत सारे सुधार हुए थे उस टेमपे देश में राजियो गांदी जी ने बात कही थी कि अगर सरकार एक रुपय बेशते किसी के पास तो गरीब तक वो पंदरा पैसे के रूप में ही पहुँचवाता है तो इसी तरीके से उस टेमपे इतने सारे सुधार हुए थे कंप्यूटर वगरा लाए गए थे तो बहुत जादा अलोचना भी हो रही थी इससे रोजगार चिंद जाएगा पता नहीं क्या क्या बाते चल दी थी तो उस टेम पे लागो की गई थी नहीं उद्योगिक नहीं थी अगला क्योशन है कि लोहा इसपात उद्योग देश की उद्योगिक विकास का अधार है ऐसा क्यों लोहा इसपात उद्योग जो है वो आदुनिक उद्योगिक करन की नीव है बिल्कुल क्योंकि ये सब भी उद्योगों का आधार है हमने पढ़ा था क्योंकि ये उद्योग कई उद्योगों को आधार बूस सामान प्रदान करता है अब मान लो भाई कोई उद्योग है उस उद्योग में कुछ चीजे बनती है वस्तुएं बनती है तो वो मशीनों वगेरा से बनती है और आपने देखा ही होगा कि जो भी मशीने होती है mostly लोहे की होती है उसमें जो भी पार्ट्स वगेरा होती है वो लोहे से रिलीडिड है ठीक है ये फिर क्या है ये आदुनिक मशीनों परिवेहन यंत्रों का आधार है इसलिए इसे उद्योगों की कुझी भी आ जाता है क्योंकि आज आप देखो कोई इसी भी चीज़ देख लो कोई गाड़ी हो जाएगी या कोई उद्योग हो जाएगा लोहे का यूज तो हर जगा होता ही है 100% आप देखो कि ऐसा हो इनी सकता कि किसी भी उद्योग में आपको लोहे का यूज ना मिले इसके बाद आते हैं सूती वस्तर उद्योग के दो सेक्टरों के नाम बताओ तो सूती वस्तर उद्योग के दो सेक्टर है एक तो भई हत्करगा सेक्टर है दूसरा विद्दूत करगा सेक्टर है हत्करगा आप जानत जो ढता है काफ़ी, बारी काम होता है, महीन काम होता है, तो sector इसमें क्या हुत है, स्थानिक शर्म, तता कच्चे माल पर निर्बर होता है, मुटर इसका उतपादन भी competitions करते हैं, बहुत कम होता हैं, सीमिट होता है, जो Fleetwood कर गा जो बिजली की मश्यीनों के द्वारा, safety ज इतना जाता काम नहीं हो पाता है, हाँ एक कोशन ये भी है, इंपोर्टेंट जो कोशन है वो ही बता रहा हूँ है, आपको ध्यान से देखो, सूती वस्तर उद्योग का वित्रन, इस पष्ट करते वे बताओ, कि इस उद्योग के पूरे देश में वित्रित होने के परमुक कार करें अगर हम, तो मुंबई और एहमदाबाद में सूती वस्तर उद्योग का विकास हुआ था, मैंने मुंबई दक्षिन भारत में, अगर आपने पढ़ाओ उस टाइम पे, यहाँ पे है मुंबई, तो अगर आपने हिस्टरी में पढ़ाओ तो वहाँ पे आपको पता लग करेंगा कि मुंबई, एहमदाबाद, इधारीते, सूती वस्तर उद्योग, उसके बाद क्या हुआ दक्षिन भारत में कोयम बटूर, मदूरे, बैंगलोर, यह उद्योग फैला, फिर यहाँ पे फैल गया, इसके बाद यह नागपूर, इंदोर, शीला, सॉलापूर, कानप वडोदरा, यहाँ पे इसके किंदर बने, आज तमिल नाडू में सबसे अधिक मीले हैं, मीले लिखा हुआ है ना मील बोलते हैं जिसे, वो हैं, कारण क्या है इतना जादा फैल जाने का, तो सस्ता स्थानिक श्रम, क्योंकि यहाँ पे सस्ता स्रम मिल जाता है, यानि हलका होने के कारण, यह बाजार, कच्चा माल जो है और उत्पादक माल जो हलका होने के कारण, यह बाजार केंदृत उद्योग है, अर्थात इसका मतलब यह कि कच्चे माल जो कपास किस रोत के पास नहीं, बलकि बाजार के पास उद्योगों का होना, कि बाजारों के पास वह उद्योग होते हैं अगली बात है कि परिवहन की सुविधा का विकास कि यहाँ पर परिवहन है आपने सुनाओगा, अच्छे सहर है हैं सारे जितना बढ़ाता हैं, यहाँपर परिवहन अच्छा मिल जाता है ठीक है, बिजली बगारा सारी चीज़े जो उद्धोग के लिए चीज़े वो सारी चीज़े आप उपलागे Q4星1o Q4 यहां ग्यान आधारित उद्धोग में सबसे अग्रणी है जो भारत का software उद्योग है वो ग्यान आधारित उद्योगों में सबसे आगे है कोई reason दो, तर्क दो IT software एवं सेवा उद्योग, भारत के सकल घरेलू यानि हमारी जो GDP है, उसमें लगबग 2% के लिए उत्तर दाई है भारती software company अंतराष्टे गुणवत्ता युकत है IT, IT software के लिए, ठीक है, अब आते हम अगले question पे एक ये भी पढ़ लेते हैं, चीनी उद्योग वाला question कि चीनी उद्योग एक मौसमी उद्योग क्यों है देखो गन्ना, चीनी का ऐसे मनती है, गन्ना, गन्ना अगर खेत से काटने के 24 गंटे के अंदर, उसका रस निकाला जाए, तो, अधिक चीनी की मातरा प्राप्त होती है, यानि गन्ना को जब खेत में से काटा है और 24 आधर के अंदर, उसका रस निकाले, तो चीनी जो मिलेगी, वह अधिक मातरा में मिलेगी, दूसरा ठीक है और मौस में उद्द्यों के इसलिए क्योंकि आपको पता है गन्ना उसकी भी फसल होगाई जाती है एक मौसम क्या कॉर्डिंगी और दूसी चीज क्या है कि सुस्क्रितु में गन्ना को खेत में नहीं रखा जा सकता क्योंकि सूखने लग जाता न उससे और सूखने पर क्या होता है सूखने पर चीनी की मातरक कम हो जाती है उसका जो रस है वो देरे-देरे सूखने लग जाता है इसलिए इसे काट कर तुरंत मीलों में भेजा जाना जरूरी है और मीले केवल उस मौसम में काम करती है जब उसे काटा जाता है जब मतलब गन्या काटने का एक मौसम होता है एक समय होता है उस समय में जब गन्या काटा गया 24 गंटे के अंदर उसे मील में पहुचाना है और वो जो मील होगी उसी वक्त काम करेगी यानि यह कोई पूरे साल चलने वाला काम नहीं है इसलिए ऐसे ज कोई बच्चा कमेंट में यह कह रहा था कि आप सारे कोशन क्यों नहीं करवा रहे हो बता नहीं क्या कुछ कमेंट लिगाता मैं अच्छे से बढ़ा नहीं जल्दी बाजी में तो मैं बताना चाहता हूँ बेटा टाइम देखो आप कितना है परसो पेपर है और योग्रोफी त वशगता मैं इंन जल्दी बताना चैप्टर टो फिर मैं किसी तरीके से कोशिश 20 कल रहा हूँ कि जल्दी जल्दी सपॉटिंक से में इन कोश कर दूँ अगर एक कोशन को करने लगा ना पैठ टो दोस्तों फिर तो एक चैप्तर भी निहोँ पाए इसलिए जो कर रहा हूँ आप ध्यान से देख लो आप समझ जाओगे उसके बाद अपनी खुद हलकी बूल के मैनत कर लो साल बार अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको बहुत अच्छा होगा आपके साथ अगर दोसी चीशक पेपर बहुत जादा ईजी आता है इतना मुस्किल फेपर नहीं आताा पेपर आप दे की आहोगे तो आपको खुद बड़ लग जाएगा ठीक है मूले में भी विर्दी हो जाती है कपास से जैसे कपास का धागा है कीमत उसकी कम है लेकिन जब उसका कपड़ा बना देंगे तो उसका मूले बढ़ जाएगा और उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी तो आई होप आपको यह तो बहुत असा कोशन है समझ में आ रहा होगा यह अच्छा कोशन है यह देख लो दोस्तों कोशन है आपके सामने कि भारी उद्योग किसे कहते हैं भारी उद्योग किसे कहते हैं दोस्तों खनीच बदारतों का उपयोग करने वाले आधारबूत उद्योगों को भारी उद्योग कहते हैं यानि खनीच बदारतों का उपय अमाल भी भारी होता है तता उतबाद भी यानि जो बनता है वो भी भारी यह उत्योग किसी भी देश के उत्योगी करन के आधार शिला होते हैं जैसे बात करें अगर हम लोहे की लोहा इसपात उत्योग मशीनरी उत्योग इंजीनियरिंग सामान बनाने का उत्योग यह सारे कि इसमें आते हैं ये सारे के सारे भारी उद्योग में आते हैं ठीक है तो याद रखना कोशन नूमबर 21 21 ये कि भारत की नई उद्योगिक नीती जो 1991 में अपनाए गे थी इसमें किये गए 6 उपाई बताने हैं तो ये आप समझ गया होंगे मैंने बताय था राजी उगांदी थे बाद में उनकी हत्या भी हो गई थी और उसक बहुत सारे बतलाओ किये गए थे तो देखो उद्योगिक लाइसेंस विवस्ता का समापन जो उद्योगों का लाइसेंस वगएरा था वो विवस्ता खतम करी गई क्योंकि उसमें धांदले जादा थी और उससे उद्योग भी प्रभावित होते थे उद्योग लगाने में जो फॉर्मैलिटीज होती थी वो बहुत जादा थी फिर उसके बाद था विदेशी तक्निकी का निशुलक परवेज कंप्यूटर वगेरा आये थे और जब कंप्यूटर वगेरा आये थे तो बहुत लोगों ने विरोध कर आये तो जाएगा तो x2 लोग जो काम करते है वो अकेले x2 लेगा यानी Kंप्यूटर जो है एक कंप्यूटर हजारों लोगों को रोजगार छीन लेगा ऐसे ऐसी कई तरह की बाते बताई गई थे उस टाइम पे तो दूसरे बुद्धी चीवी लोगों ने ये खाँ कि जब कंप्यूटर आ जाएगा तो उससे रोजगार भी तो लेगा हजारों को तो अपने अपने तर्क दिये थे ठीक है और विदेसी निवेस नीथी पहले क्या होता था मतलब विदेस व्यापार से कतराते थे विबिन देस लेकिन जब से वैश्वेकरण और वैश्वेकरण का दोर आया तो सारे देस का करने लगे एक दूसरे से व्यापार करने लगे तो विदेस निवेस नीथी ये सारी चीज़ होने लगी पूंजी बाजार सुलब था पूंजी को बाजार तक पहुंचाए जाए ये सब खुला बाजार मुक्त बाजार मुक्त बाजार में क्या था इन कोशनों पे ध्यान देना बिल्कुल एग्जेक्ट आने के चांसे हैं पेपर में हो सकता है आ जाए बारत में सूचना प्रोद्धोगी किरांती के प्रभावों को चर्चा करो कि भारत में सूचना प्रोद्धोगी की जो कम्मुनिकेशन प्रोद्धोगी किरांती ने अच्छे लेवल के हैं ठीक है वर्ल्ड में उनकी वैलू भी है इसके बाद देखो भारत में चीनी मिले गन्ना उत्बादक छेतरों को क्यों संकें इंद्रित करती है पांच बताओं ये वही प्रदेश के उद्योगों की स्थिति को प्रभावित करने वाले कारक बताओं अगर आपको यादो चैप्टर सुरू करा था वही बताया था मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन है आगे कोशन में आएगा तब बताएंगे मान लो कि आप उद्योग की कहीं स्थापना करने जा रहे हो उद्योग लगाने जा रहे हो तो क्या देखोगे आप आप यही तो देखो है उन सारी चीज़ों को धियान रखाना है तीसरी चीज देखेंगा हम परिवहन क्योंकि हमें कच्छा माल लाना भी पड़ेगा और जब कच्छा माल बन WAY यहां देखोगे-वहां से माल बना कर बेच रहे हैं और जितना हमें कमाना नहीं उससे जाता हो तो हमने क्या कर दिया उसके किराय में ही लगा दिया परिवेन में लगा दिया तो ये चीज़े गलत होंगे तो हम ये देखेंगे भाई बाजार भी वहाँ पे क्या हो बाजार आसानी से आसपास हो यानि कि बाजार की निकटता नजदीक हो जिससे कि हम भोगता तक वो पहुँचा पाए इसके बाद है श्रम भाई जब भी कोई उद्योग लगा जाएंगे तो हमें काम करने के लिए श्रम देखेंगे इन किंद्रों में आपनिवेशिक काल से ही में ही विकास हो गया था मुर्शिदवाद बदोई सूरत बडोदा ये क्या है प्राचीन समय से ही उद्योगिक के इंद्र के रूप में आए थे तो यहाँ पे भी क्या है कुछ एतिहासिक कारक की वज़े से भी यहाँ पे द्योग जो है ज्यादा लगए जा रहे है ये दोस्तों ये आपको क्या करना है ध्यान से पढ़ लेना आप इसको ये फिगर वगरा नहीं बता रहों मैं आगे आता हूं कोश्चन पे और कोई है इंपोर्टन तो वो बता देता हूं चलो इसे देख लेते हैं याद ने आरा मुझे इसलिप और दिमाग से समराट ऐसे कुछ नाम से जहास था तो ये मुंबई हाई का है एक ऐसी जगह है जो अरब सागर के नजदिक जहां पे क्या था कि पेट्रोल वगरा उपलब्द होते हैं मतलब बड़े मातरा में निकाले जाते थे फिर यहाँ अभियंत्र की अभियंत्र की का मतलब है इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग वस्तु हैं पेट्रोलियम परिसोधन ये सारी चीज़े क्या हैं उपलब्द हो जाती है तो ये हो जाएगा अब आते हैं देखो भई भारत में सूती वस्तु उद्योगा में पता है लेकिन उनकी कुछ समस्या है क्या समस्या है सोचो और बताओ देश में लंबे रेशे वाली कपास का उतबादन कम है अते इसे विदेशों से खरीदना बढ़ता है एक ये समस्या है दूसरी चीज सूती कपड़ा मीलों की मशीनरी जो है वो पुरानी है अते इसे विदेशों में आयात करना बढ़ता है विदेशों से आयात करना बढ़ता है यानि हमारी जो मशीने वगएरा है मशीनरी जो है वो पुरानी है हमें विदेशों से लेनी बढ़ती है मशीनरी वगेरा फिर क्या मशीनरी का आदुनी करन के लिए स्वाचालित मसीने यानि आटोमेंटिक मसीने लगाना भी जरूरी है इसके लिए पूंजी किया वे सकता है यानि पैसा बहुत ज़्यादा लगेगा एक यह समस्या है यानि चाइना और जापान से जो चीजे बनकर आती है उनसे भी competition करना पड़ता है तो यह एक समस्या वाली बात हो सकती है इनके लिए यह question और देख लो भई उदारी करन, निजी करन, वैशी करन क्या अर्थ है इनका और उन्होंने भारत के उदारी करन से अभी प्राए है निजी चेतर से सभी परकार के प्रतिबंदों को हटाना यानि उदारी करन का मतलब होता था कि यह जो privatization था ना आमरे देश में बहुत तरह की प्रतिबंद वगेरा होते थे और तो यह सारे प्रतिबंद हटा दिये हटाने की बात रखी गई थी ताकि क्या हो जाए कि व्यापार बगेरा में बढ़ोत रियो तो जैसे कि ओद्धोगिक license व्यवस्ता को खतम कर दिया जाएगा विदेशी टेक्निलोजी को भारत में लाए जाएगा और उसका प्रयोग किया जाएगा ठीक है फिर उसके बात क्या है कि विदेशी निवेश का उदारी करन ताकि विदेश से जो आने वाली चीज़े हैं विदेश से जो भारत में निवेश हो सके फिर क्या है मुक्त व्यापार कि हमारे यहाँ पर बन रिये चीज़े उसको हम बाहर बेचेंगे बाहर से जो चीज़े बन के आ रहे हैं उसे भी हम करी देंगे इस तरीके से हमारा व्यापार निजी करन आपको पता होगा बहुत आसान है प्राइवेटाइजेशन जो कि पुन्जी वाद में कि एक मुख्य विसेशता है निजी करन तो निजी चेतर में अधिक से अधिक उद्योगों को सम्मिलित करना कि ये कहा गया था कि निजी चेतर में ज़्यादा ज़्यादा उद्योगों को सम्मिलित किया जाएगा सरकार का प्रभुत्व जो है वो समाप्त करना था होती थी की पहले डेजू सरकारी हात में होती थी बात में क्या हुआ बीजुए सकी टाटा राजदानी पाफर बीजुए असे पावर के wonders 3 या所 सरकार ने यान कि ब te dois निजी वेत्यों को दे देना फिर वईश्वेकरन वईश्व kicks को संसार कि यह जोड़ना उसमें क्या होता है पूंजी का शेवाओं का अश्रम का संसादनों का एक से ज्यादा देसों में पहुंच जाती है चीजे तो ये जो उदारी करन नेजी करन वैश्व करन है इसे भारत के अध्योगी की विकास में क्या साहता मिली है ये मोस्ट इंपोर्टेंट ची का है कॉंपिटीशन जो था कॉंपिटीशन के परिणाम सरुप कुछ भारतिय कंपनियों को लाब हुआ है और कुछ कंपनियों को नुकसान भी हुआ है तो कुछ कंपनियों को फायदा भी हुआ है कॉंपिटीशन जब होता है तो क्या बढ़ती है क्वालिटी बढ़ जाती है टाटा मोटर इंफोसिस जैसे कंपनियों ने विश्व भर में अपनी साखाइं खोल लिए ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है छोटे उत बादकों पर वैश्री दरन का बुरा परभाव पड़ा वे बड़ी कंपनियों से competition नहीं कर सकती ठीक है ये एक चीज है कि छोटे उत बादक थे हो उन पर बुरा बड़ा पड़ा है क्योंकि अब जो ये आप देखते हो कि मॉल वगेरा खोल रहे हैं इनसे क्या होता है कि जो खुद्रा दुगानदार होते हैं उनको नुकसान होता है इसी तरीकी से जो छोटे किसी कंपनियों से मुकाबला नहीं कर पाते हैं तो ये एक समस्या बन जाती है देखते हैं तो यहां से दोस्तों ये चैप्टर इस चैप्टर के इंपोर्टेंट कोश्चन जो थे मैंने कवर कर दी हैं वीडियो आपको कैसा लगा अगर पसंद आए तो लाइक कर देना कमें कर दो और शेयर कर देना अपने दोस्तों में ताकि कोई इसका फायदा उठा सके हाला कि मुझे लग नहीं पारागी मैं बहुत अच्छे से बता पारा हूँ क्योंकि बहुत जल्दी बाचे में बताना पड़ रहा है लेकिन फिर भी जितना मेरे बस में है जितना मेरे से हो पाता है मैं उतना अच्छा करने की कोसिस कर रहा हूं आपके लिए तो आई होप आपका पेपर भी अच्छा जाएगा बैस्ट अब लक्स अभी को और कल देखते हैं कल most important question डाल देता हूं last year जो आये हुए है most important question जो पिछले दो-तीन साल के पेपर आपको दिखा देता हूं कैसे पेपर आये हैं उस पर वीडियो बना दूँगा और अगर टाइम निकाल के देखता हूं मैप वगएरा जो आये हैं दो-चार मैप बता दूँगा इतना हो पाएगा उसके बाद परसो तो आपका पेपर ही है